हलो मेरे प्यारे स्टुडेंट्स कैसे हो आप सब सो अलमोस्ट 35 दिन हो गया है कोई भी वीडियो नहीं आया है इसके पीछे बहुत सारा कारण है पिछले 35 दिनों में बहुत कुछ ऐसा हुआ है जो नहीं होना चाहिए था और आगे क्या उसका future है उसके बारे मैं आपसे बात करूँगा दूसरा चीज आपसे बात करने वाला हूँ बहुत important चीज के बारे में जो कि आपके directly exam को impact करेगा और वो चीज है crash course यानि last year हमने मध्यमिक के लिए crash course लाया था 50 days के अंदर 55 days के अंदर हमने पूरा syllabus को complete करवाया था और बहुत सारे बच्चों को बहुत benefit हुआ था उससे इस साल crash course का क्या plan है क्योंकि 2nd February से आपका final exam सुरू है तीसरा चीज जो आपसे बात करने वाला हूँ वो ये है कि पिछले 30 दिनों से मैं एक video project पे काम कर रहा था kind of documentary video है और आप सभी लोगों को बहुत पसंद आएगा वो video वो video तीस दिनों के hard work के बाद complete हो गया है पूरा editing और editing सब कुछ complete हो गया है ये तीन चीज के बारे मैं आपसे बात करूँगा सो सबसे पहला चीज से सुरू करते हैं concept रा एप से सो 4 या 5 October को मुझे गूगल के तरफ से एक mail आता है कि आपके app को suspend कर दिया गया है अब जब मैं बिसिकली मैं उस वक्त वर्काउट कर रहा था जिम में एक student का call आया कि भीया आपका app play store पे दीख नहीं रहा है सो मैं बोला क्या बात करे हो सही से आप check करो क्यों नहीं दीखेगा मैं भीया नहीं दीख रहा है मैंने चेक किया है तो फिर उसको call रखने के बाद मैं फिर play store पे गया जाकर अपने app को चेक करने के लिए तो वहाँ पे app दीखी नहीं रहा है अब जब आप नहीं दीख रहा है तो मैं Gmail अपना open किया mail open करने के बाद मैं देख रहा हूँ कि Google वाले के तरफ से mail आया है कि आपके app को suspend कर दिया गया है कारण क्या था? कारण ये था कि जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों का जो app है वो WBC Board के बच्चों को help कर रहा है तो app का नाम था Concept Era Learning App for WBC या WBC Learning App So Google Play ये कह रहा है कि WBC Word जो आपने यूज किया है उसके कारण आप अपने यूजर को mislead कर रहे हो और आप basically आपके पास क्या permission है कि आप WBC Word यूज कर सकते हो तो वेल इसके regarding बहुत सारा मैंने mail इदर से Google वाले को किया कि ये जो word हम लोग यूज कर रहे हैं ये नया यूज नहीं कर रहे हैं और पिछले ढ़ाई साल से हम लोग यही word यूज कर रहे हैं और तो और मतलब ऐसा कोई यूजर को mislead करने का कोई intention नहीं है हमारा जस्ट इसलिए यूज किया गया उसको क्योंकि यूजर को पता चले कि हाँ उनके WAC exam के लिए preparation करने के लिए ये app बनाया गया है बर उदर से कोई भी ऐसा reply नहीं आया जो हम लोगों को संतुष्ट कर सके यानि कि उदर से reply आया कि क्या आपके पास कोई government के तरफ से document है कि आप WAC word अपने app के title में यूज कर सकते हो आपके लिए कोई document हमारे पास वैसा है नहीं सो कुल मिला के बात ये है कि उस एक word के कारण जो हमने पिछले धाई साल में जितना मेहनत किया था और मेहनत करके जो हमने app पे user base बनाया था app में जो उतना सारा हमने ratings वगेरा आप लोगों ने दिया था वो सारा कुछ खतम हो गया है और लगभग 30 दिनों से इंतिजार करने के बाद final ये conclusion पे पहुँचा हूँ कि अपसे 0 से फिर से हम लोग नए तरीके से सुरुभात करते हैं तो हुआ ये है एक new app हम लोग बना रहे है और वो नया app almost complete हो चुका है आपको विदिन 2 और 3 डेस के अंदर आपको प्ले स्टोर पे वो नया app मिल जाएगा डिफरेंस ही होगा कि उस app का डाउनलोड जो पहले 10 अजार दिखा रहा था अब जिरो हो जाएगा जो रेटिंग्स लगबख साड़े 900 के आसपास रेटिंग्स था वो अब जीरो हो जाएगा यानि हम लोग जीरो से जरू करेंगे कुछ किया नहीं जा सकता है अब यही possible way मुझे दीखा तो यही last option है इसलिए मैं इस option के साथ जा रहा हूँ बाई दवे अगर आप चाते हो अभी आप को डाउनलोड करना तो आप आप अभी डाउनलोड कर सकते हो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दे रहा हूँ और जब न्यू आप आएगा प्ले स्टोर पे आप लोगों से यह request है मेरा के उस एप में आप लोगों को जो भी help मिला है कॉनसेप्टर से उसके regarding आप ज़रूर उस एप को rate करें ताके एप पहले के तरह तो नहीं rank कर पाएगा बट फिर भी थोड़ा बहुत rating रहेगा तो अच्छा impact पड़ेगा ठीक है सो यह हो गया हमारा कॉनसेप्टर एप के बारे में और होफुली नया एप जल्द आ जाएगा दो-तीन दिन के अंदर आप लोगो community post में मैं inform कर दूँगा अभी जो एप डाउनलोड करना चाहते हैं मैं direct link दे दूँगा आपको description में जिससे आप आप को डिरेक्ली डाउनलोड करके आप अपना पड़ाही कर सकते हो ठीक है तो यह हो गया आपका पहला दूसरा चीज जो है वो है crash course के बारे में तो एप गया या रहा जो भी हुआ हो उससे आप लोग के पढ़ाही पर impact नहीं पढ़ना चाहिए इसलिए crash course इस साल भी आएगा आप लोगों के लिए और इस साल भी हम लोग 50 से 55 दिन के अंदर पूरे syllabus को complete करने का कोशिस करेंगे और सब कुछ आपके crash course में जो भी ची होगा आपको एक अच्छा marks score करने के लिए सब कुछ उसमें आपको provide किया जाएगा और इसके उपर जब crash course पुरा launch होगा तब मैं एक वीडियो बनाऊगा आपको पुरा detail में समझाऊँगा फिलाल इतना समझे crash course done है और 15 नमंबर के आस-पास आप लोगों के लिए course आ जाएगा और उस course में आप जोईन कर पाओगे अब ये जो crash course है ना इसमें मैं इस बार कुछ special चीच कर रहा हूँ आप उस crash course को चाहो तो अभी pre-enroll कर सकते हो pre-enroll करने के लिए आपको description में एक link दिखेगा क्लिक करके आपको 49 रुपीज पे करना है और आप उस course के लिए pre-enroll कर चुके हो अब ये pre-enroll का मतलब क्या हुआ तो देखो जितने बच्चे भी pre-enroll करेंगे course के अंदर यानि आज, कल जो link दिया हुआ है वो दो-तीन दिन या चार-पांच दिन तक चलेगा उसके बाद वो link हडा दिया जाएगा जो जितने बच्चे भी उस दोरान pre-enroll करेंगे 49 रुपीज देकर तो जब course आएगा 15 नॉमबर या 16 नॉमबर को जब course आएगा तब उनको exclusive discount उनके WhatsApp पे send कर दिया जाएगा उनके WhatsApp पे exclusive coupon send कर दिया जाएगा जो discount किसी भी और user को नहीं मिलेगा सिर्फ उन ही को मिलेगा जो course में pre-enroll करके रखे हैं 49 रुपीज देकर तो आप इस opportunity का फाइदा उठा सकते हो आपको description में link दिख जाएगा जिससे आप crash course को pre-enroll कर सकते हो कुछ नहीं करना है क्लिक करके जाना है और अपना seed book कर लेना है 49 रुपीज देकर जब course आएगा आपको exclusive discount मिलेगा और आप भी खूश हो जाओगे कि pre-enrollment का बहुत अच्छा फाइदा मिला है ठीक है ये हो गया दूसरा चीज तीसरा चीज जो के मैं एक video project पर काम कर रहा था पिछले 30 दिनों से पिछले 30 दिनों में बहुत कुछ मैंने learn किया है बहुत सारे software को मैंने सीखा है और बहुत मज़ा आया पिछले 30 दिनों में इतना कुछ चल भी रहा था जिसके कारण और delay भी होता जा रहा था क्योंकि एक tension भी दिमाग में चल रहा था अभी वो वीडियो अलड़ी मैं प्रीमियर पर लगा चुका हूँ आप जाके उस वीडियो को पर क्लिक करके आप उस पर रिमाइंडर सेट कर सकते हो ताके कल 12 बजे जब वीडियो लाइव आए तो आप उसको लाइव देख पाओ ठीक है वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा और उसमें बहुत मेहनत किया गये वीडियो में यह तीन चीज मुझे आप लोगों को बताना था मैं चाता तो डेटेक्टली वह वाला वीडियो कल डाल देता बट मैं सोचा एक बार आप लोगों से थोड़ा बातचीत कर लिया जाए क्योंकि बहुत दिन होगी आप लोगों से बातचीत नहीं किया हूँ यह पुरा समप था क्योंकि जो अब हो गया उसको तो मैं ठीक नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि कोई option मेरे पास अब बचा नहीं है मैंने जो भी अपने तरफ से करना था mail वगरा Google को सब कुछ मैंने कर लिया मैंने उनको यह भी बोला के जो word है WSC मैं उसको हटा देता हूँ आप description में भी जो WSC word है मैं उसको हटा देता हूँ बट वोलों को ने बोला के नहीं ऐसा नहीं होगा आपको कोई एक document सब्मिट करना होगा जिन में सारे पार्टी इंवाल्ड हो यानि WSC नाम जो वह वह गोवर्मेंट एंटीटी है तो WSC नाम government entity है तो government का उसमें sign होना चाहिए आपका उसमें sign होना चाहिए एक ऐसा लेटर हमें submit कीजिए तब आपको यह आप हम लोग वापिस देंगे तो मेरे ख्याल से वह पॉसिबल नहीं है तो इसलिए new app अब आएगा ठीक है तो यह तीन update आप लोग को देना था और description में link है आप सारे लोग जाए जाकर crash course के लिए pre enroll करें सिर्फ 49 रुपीज देकर और उसके बाद जब course आएगा तो उसके लिए आपको exclusive discount मिलेगा जिसको देखकर आप भी खुश हो जाओगे और बाकी लोग सब पच्टाएंगे कि काश हम भी pre enroll कर लेते तो मुझे भी exclusive discount मिल में पढ़ रहे हो या कोई government exam का preparation कर रहे हो जिनको भी आप जानते हो जो पढ़ाई लिखाई से related है या कोई इंट्रेस्टेट है इस topic पे तो आप उस वीडियो का link copy करके उन सारे लोगों को जरूर शेर करना ताके ज्यादा स्यादा लोग मिलकर उस वीडियो को कल 12 बजे द contact करना मेरा नंबर आप लोगों के पास है और वाटसप पे भी contact कर सकते हो अधरवाइद आप में जाके वहाँ पे चैट वाला फीचर से आप मुझे डिरेक्ली कॉन्टेक्ट महां चैटिंग से भी कर सकते हो कोई अगर डाउट है या कोई कोशन है या कुछ धिमाग में उल 12 बजे तब तक अपने धीर सारा ख्यार लगिए थैंक यू